पिछले देन ये आपार्टी दा सोड़ा ओदेधारा वोलो अपने पातो तीफा देन तो बाद आपार्टी दा के लिए जग जहर हो गया जिसनों लाएके विरोधी आपार्टी दा मजाक उडा रहे ने इस मुद्देनों लाएके डक्टर बलवीर सिंग मीत पर दाने कहा कि मै साशन तोड़न वाली गाल है पार्टी दे विचार करेगी ते एक्शन लवगी पर साथी लड़ाई माफिया नशेद सुदागरां किसाना करमचारिया मजदूरां लिए ते लगाता रहे लड़ाई लड़ी जावेगी मुझे कुछ करने की जुरूरत नहीं है क्योंकि मीड ज्यान करे गी तो इस पे भी एक्शन करेंगी और जो इनकी ग्रीमेंस तो जैनुएंट लोग होगां घर किसी की को जैनुएन ग्रीज़ेस है तो आकर अपने परवारी से मिल सकता है वो मिदेरे से बात करेंगा हम उसको रिस्टेट कर देंगे उसको मालना किया जा सकता है तो ये पार्टी फोर्म वाली बात पार्टी फोर्म पे हो नहीं तो जो ये मीडिया में कहे हैं तो इसका पार्टी इसके बारे में सोचेगी जो हाई कमाड़ा जिनका अजिकार कहते रहे हैं तो हम अपना काम हमारी जो लड़ाई है वो मीडिया माफिया से है हमारी लड़ाई के लिए हैं वह ऐगार ढ़ टार थाॹ हैं पुजाब के पानी के लीए हैं पुजाब के खिसान के लिए कर्मची के लिए मिजदूर के लिए लड़ाी हम लाइन परिए चलिए में करते रहेंगे थान कियां करेंगे अगर कोई आदमी दूसरे प्रदेश में अपने जिले में जाते ही नहीं है जहां का वो जिला प्रदान है तो उसके लिए पार्टी वासला करेगी तो कोई ऐसा आदमी जो जिले में रहा के लोगों का जो हलके में रहा के लोगों का काम करे तो अच्छे लोगों को पार्टी आगे लेकर आएगी ताकर इसका अच्छा फर पड़ेगा जब अच्छे लोगा आगे आprovाइगे अच्छा Regular अच्छाला करेंगे तो पार्टी ओर बढ़ेगी करने की कोशशिस कर रहे हैं तो यह साद कर भेए कि इसके पता नहीं कि अन्त्रिक मामला जिए जो आप सी गुटवंदि यहां मीडिया सामने चाहिए लिए असे दूसे बयान कर दे नज़रारे उन्हाने कहा कि यह हो तो नहीं बल्कि काफी समय तो चल दारेया है वकवक लोग वकवक गुट्वंदी तरह काम करें ते मेन्यू लग दाए पार्टी दा विकतन होण वाला है उन्हाने कहा कि जिस तरी के नाद इस पार्टी दा नुकसान हो वेगा कि जहाम आधिम पार्टी का अंतरिक मामला है, उसकी अपनी जो पजाम में गुटवंदी चल रही है, जैसे वो अब मीडिया के सामने भी आपसी जड़बते हुई हैं, और एक दूसरे के ब्यान काटे जा रहे हैं, एक दूसरे कला ब्यान दागे जा रहे हैं, कि अब से नहीं काफी समय से चल रहा है, अलग-लग लोग अलग-लग तरह से काम कर रहे हैं, अलग-लग गुटो-गुरू में काम कर रहे हैं, यह देर स्वेर इस पार्टी में जो गटन है, वो मुझे लगता है, यह होने वाला है, और एक जो कुछ लोग देली के बिलकुल उस तरह करते हैं, और उनका महावरा बात करने का लग है, तो इन दोनों के बीचे संखर चल रहा है, उसमें देली हावी होती है या पंजाब वाले हावी होते हैं, यह देखने वाली बात है. नालीता रवीर गंदी ने कहा कि मैं उनना दे अंतरे कमार वीचे कोई दखल अंदाजी नहीं करांगा, क्योंकि यह मामला अखवारा दे मीडिया वचे सुर्खियां बने होया है, जड़े आउदेदार ने अपने पातों स्तीफा दिता है, ओ सहाय परदा अंदेर वही है, ना खुषान अते मैं इस पार्टी तो सस्पेंड़ा है, मैं इस पार्टी वारे कुछ भी नहीं कहना चाहूंदा, तारा पनजाब जानता है, ख़वारों की आज सुर्खियां है इस बात पे, कि 16 लोगों के करीब लोगों ने, जो कुछ पदों पे पैनात किये गए थे, उ पार्टी के सह परदान है, उनका उरविया है, वो डिक्टेटर रहना है, वो डिक्टेटरिक तरह काम करते हैं, ये पार्टी आपने आप देखना है कि उनने इसके बारे में क्या करना है, क्योंकि आप पार्टी के, मुझे पार्टी से निश्कास, मुझे पार्टी सुस्प पत्यारातों बीरो रुपोर्ट चैनल पंजाब